बहुजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें Ambedkarite People's Voice और बेल आइकन दबाएं।
प्रदेश की राजनीति में काफी दिलचस्प मोड़ इस वक्त देखने को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश के अंदर हर एक राजनीतिक पार्टी अगर किसी को लुभाने में लगी हुई है तो वो या दलित या फिर ब्राह्मण। उत्तर प्रदेश में इस वक्त 2022 में विधानसभा के चुनाव हैं। 2022 में विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी Bharatiya Janata Party, Bahujan Samaj Party, Samajwadi Party, Congress party और अन्य राजनीतिक दलों की अगर हम बात करें तो इस वक्त निशाने पर दलित या मुस्लिम की बजाय आपको बता दें कि ब्राह्मण समाज लगा हुआ है। हर आपको बता दें कि राजनीतिक पार्टी ब्राह्मण और दलितों के वोट अपने साथ पाना चाहती है। बाकी उत्तर प्रदेश की राजनीति में किसी भी जाति का नाम इतना ज़्यादा नहीं लिया जा रहा है। उत्तर प्रदेश के अंदर विधानसभा चुनाव के 2022 में बीजेपी चाहती है कि एक बार फिर से सत्ता में वापसी करें। बीजेपी को यह उम्मीद है कि दलित और आपको बता दें कि जनरल में से खासतौर से ब्राह्मण उनके साथ में जाएंगे। लेकिन हम सवाल करते हैं आपसे कि इस बार ब्राह्मण समाज आपको बता दें कि किसके साथ जाएगा। दरअसल आपको बता दें कि हमेशा से ब्राह्मण समाज को बीजेपी का एक तरीके से अंग माना जाता रहा है। बीजेपी के साथ या कांग्रेस के साथ भी ये काफ़ी बड़ा तबके के अंदर काफ़ी समय से रहा, लेकिन हाल फिलहाल के अंदर ये बीजेपी के साथ जुड़ा है। तो ऐसे हालात में उत्तर प्रदेश के अंदर बीजेपी में जिस तरीके से एनकाउंटर हुए, अन्य मामले सामने आए, उससे कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश के अंदर इन ब्राह्मण समाज के लोगों के अंदर एक अलग तरीके से भय व्याप्त हुआ है कि बीजेपी में उनकी जो खास तौर से जो चीज़ें देखने को मिली थी वो बीजेपी में उन्हें नहीं मिल पाई। इस वजह से आपको बता दें कि कहीं ना कहीं ब्राह्मण समाज नाराज है, ऐसा आपको बता दें कि राजनीतिक विश्लेषक और राजनीतिक पार्टियां अनुमान लगा रही है। बहुजन समाज पार्टी ये सोच रही है कि 2007 के अंदर ब्राह्मण समाज और दलित समाज ने मिलकर उत्तर प्रदेश के अंदर बाकी समाज को मिलाकर आपको बता दें कि एक तरीके से सरकार बनाई थी और सरकार के अंदर ब्राह्मण समाज का काफ़ी बड़ा योगदान रहा था। ब्राह्मण समाज के 40 से ज़्यादा विधायक जीत कर आए थे। तो ऐसे हालात में BSP ये चाहती है कि एक बार फिर से उसको साथ लिया जाए। वहीं आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी भी अब बहुजन समाज पार्टी के बाद में उसी तैयारी पर चढ़ रही है। बहुत समाजवादी पार्टी भी अब ब्राह्मण समाज का सम्मेलन करेगी, ब्राह्मण समाज को लुभाने की कोशिश करेगी। तो ऐसे हालात के अंदर आपको बता दें कि उनकी पूरी कोशिश में इसी में जुटे हुई है। तो समाजवादी पार्टी भी ये चाहती है कि ब्राह्मण समाज उनके साथ जुट जाए। यहाँ तक कि अखिलेश यादव ये भी नहीं चाहते कि यादव समाज उनके साथ जुड़ेगा नहीं जुड़ेगा, इस पर वो बात कम कर रहे हैं, लेकिन ब्राह्मण समाज को जोड़ने के लिए पूरे प्रयास उनकी तरफ से किए जा रहे हैं। तो ऐसे में आपको बता दें कि एक सवाल मैं आप लोगों के लिए छोड़कर जा रहा हूं कि ब्राह्मण समाज इस बार किसको वोट देगा। आप अपनी कमेंट में राय जरूर दीजिए और आपको बता दें कि आपकी कमेंट की राय को अगले वीडियो में शामिल किया जा सकता है।